नमस्कार मित्रों, मैं हूं Dr Tanvi Singh. आपके चैनल Eternal Edusense Classes पर आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में LT Grade Teacher की जो भर्ती होनी है उसकी अधिसूचना जारी हो चुकी है और दिसंबर के लास्ट में उसका नोटिफिकेशन आने की पूरी संभावना जताई जा रही है। तो आज मैं LT Grade Teacher का जो जीएस का पाठ्यक्रम है, जो सभी विषयों के विद्यार्थियों के लिए अनिवार्य है, उसका पाठ्यक्रम अपने चैनल पर आ, बताऊंगी आज। और जीएस की पूरी तैयारी टॉपिक वाइज मैं अपने चैनल के माध्यम से कराऊंगी। तो जो भी sanskrit विषय के विद्यार्थी हैं उनका तो sanskrit का भी पूरा पाठ्यक्रम मैं कवर करूंगी और प्लस जीएस। तो अगर आप किसी भी विषय से हैं तो जीएस की तैयारी आप हमारे चैनल पे बड़े आराम से कर सकते हैं और हमारे चैनल पे कोई भी शुल्क नहीं लिया जाएगा और तैयारी को एकदम लास्ट तक और पूरा कराया जाएगा। तो हमारे चैनल से आज ही जुड़िए। तो चलिए आज हम जीएस का पाठ्यक्रम देख लेते हैं।
तो चलिए आज हम देखेंगे राजकीय सहायक शिक्षक LT Grade Teacher हेतु जो सामान्य अध्ययन यानी जीएस का पाठ्यक्रम निर्धारित किया गया है उसको हम देखेंगे कि क्या-क्या पाठ्यक्रम में निर्धारित है। तो देखिए, सबसे पहले भारत का इतिहास एवं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से प्रश्न बनेंगे। तो इस टॉपिक से क्या-क्या प्रश्न बनेंगे, कहाँ-कहाँ से, इसको आप देख लीजिए। भारतीय इतिहास के अंतर्गत सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक पक्षों की सामान्य जानकारी पर महत्व होगा। फिर भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर अभ्यर्थियों से स्वतंत्रता आंदोलन, राष्ट्रीयता का अभ्युदय तथा स्वतंत्रता प्राप्ति के संबंध में सारपरक जानकारी अपेक्षित है। तो इतनी चीजें यहाँ से पूछी जाएगी कि भारत के इतिहास एवं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से। इसको टॉपिक वाइज हम अपने चैनल पे डालेंगे। आप हमारे चैनल से जुड़ के अपनी जीएस की तैयारी को अच्छा कर सकते हैं, क्योंकि आज के डेट में जो भी शिक्षक भर्ती की तैयारी करते हैं उनके अपने सब विषय पर तो कमांड होते हैं। किसी के साठ परसेंट होते हैं, किसी के सत्तर परसेंट होते हैं, किसी के अस्सी परसेंट होते हैं, लेकिन जो असली गेम होता है वो ये जीएस से ही होता है। तो अगर आप अपना सब्जेक्ट भी तैयार करते हैं और ये जीएस भी तैयार कर लेते हैं तो आपके सिलेक्शन होने की निन्यानवे परसेंट संभावना बढ़ जाती है। एक परसेंट तो खैर भगवान के हाथ में होता है। फिर है दूसरा, भारत एवं विश्व का भूगोल। भारत एवं विश्व का भौतिक, सामाजिक एवं आर्थिक भूगोल। इसमें भारत के भूगोल के अंतर्गत देश के भौतिक, सामाजिक एवं आर्थिक भूगोल से संबंधित प्रश्न होंगे। विश्व भूगोल में विषय की केवल सामान्य जानकारी अपेक्षित होगी। देखिए, इसका सिलेबस तो जो थोड़ा होता है बहुत कठिन होता है, जो राजकीय चाहे अध्यापक हो चाहे असिस्टेंट प्रोफेसर हो, लेकिन इसकी तैयारी करने का एक और अच्छा तरीका ये है कि जो आयोग द्वारा पीसीएस के एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं टॉपिक वाइज, उसकी भी अगर आप तैयारी करते हैं तो उसमें से भी बहुत सारे प्रश्न मिल जाते हैं। तो मैं बताऊंगी कि जीएस की तैयारी कम समय में कैसे करनी है और आपको अच्छे नंबर भी मिल जाएंगे। तीस में से कम से कम आप पच्चीस प्रश्न तो सही करके आएंगे। आगे है भारतीय राजनीति एवं शासन, संविधान, राजनीतिक व्यवस्था, पंचायती राज, लोकनीति एवं आधिकारिक मुद्दे आदि। इसमें से भारतीय राजनीति एवं शासन के अंतर्गत देश के संविधान, पंचायती राज तथा सामुदायिक विकास सहित राजनीतिक प्रणाली के ज्ञान से संबंधित प्रश्न होंगे। तो देखिए, जो आपका ये पॉलिटी वाला जो सेगमेंट होता है, इसमें से जो प्रश्न आते हैं वो लगभग विद्यार्थी कर ले जाते हैं, क्योंकि इसका सिलेबस कवर करना बड़ा आसान होता है। तो कोशिश करना है कि इस सेगमेंट से जो भी प्रश्न पूछे जाएं वो गलत ना हो। तो इसका भी तरीका है, मैं आपको बताऊंगी कि इसको कैसे तैयार करना है। फिर आएंगे हम भारतीय अर्थव्यवस्था एवं सामाजिक विकास। इसमें अभ्यर्थियों की जनसंख्या, पर्यावरण तथा नगरीकरण से संबंधित समस्याओं एवं पारस्परिक संबंध, भारतीय आर्थिक नीति एवं भारतीय संस्कृति के व्यापक स्वरूप के ज्ञान का परीक्षण किया जाएगा। तो आपको भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में भी जानकारी प्राप्त करनी है। जो जो दिया है सिर्फ उसको उसको उसी उसी टॉपिक को पढ़ना है। एग्जाम में निश्चित ही आपको प्रश्न मिल जाएंगे, क्योंकि आजकल एग्जाम में जो पाठ्यक्रम निर्धारित किया जा रहा है उससे प्रश्न पूछे जा रहे हैं। पहले क्या होता था, पाठ्यक्रम दे देता था और इधर उधर से प्रश्न उठा लेता था, लेकिन बच्चे फिर आपत्ति दर्ज करते थे कि ये तो आउट ऑफ सिलेबस है। तो आप अब किसी भी एग्जाम की तैयारी करिए तो सिलेबस को सामने रख कर तैयारी करिए। सिलेबस में जितना भी टॉपिक दिया गया है उसके अंदर जितनी भी चीजें दी गई हैं कि यहाँ यहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे, तो उसको ही आप ज्यादा तैयार करिए। राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व की सम सामायिक घटनाएं, इसमें खेल कूद के प्रश्न भी सम्मिलित होंगे।
तो आपको जितने भी करंट के जितने भी इवेंट हैं या फिर जितना भी इंडेक्स वगैरह है, और देखिए यहाँ पे जोर दे दिया है खेलकूद, तो आपको खेलकूद तो बहुत अच्छे से तैयार करना है, यानी खेलकूद से तो प्रश्न इसमें आएंगे ही आएंगे। और बाकी बताया जाएगा कि करंट की तैयारी कैसे करनी है। और करंट से तो आप लोग अभी से जुड़े रहिए, आप उसको तैयार करते रहिए, क्योंकि करंट एक दिन में किसी को भी याद नहीं होता है। तो यहाँ से भी आप जो प्रश्न तैयार करेंगे वो आपके नंबर गेन करा देंगे, क्योंकि आपका इतिहास और भूगोल तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा व्यापक हो जाता है, तो उसके प्रश्न गलत होने की संभावना ज़्यादा रहती है। लेकिन कुछ-कुछ ऐसे टॉपिक हैं जिनको आप पूरा कवर कर सकते हैं। फिर देखिए भारतीय कृषि, भारतीय कृषि से क्या-क्या प्रश्न बनेगा। भारत में कृषि, कृषि उत्पाद एवं उसके विपणन के संबंध में सामान्य जानकारी की अपेक्षा अभ्यर्थियों से होगी। तो इसमें आपको भारत की कृषि के बारे में, कृषि उत्पाद के बारे में, विपणन के संबंध में सामान्य जानकारी होनी चाहिए। फिर है सामान्य विज्ञान। सामान्य विज्ञान से क्या-क्या प्रश्न पूछेगा? दे तो देता है सामान्य विज्ञान, लेकिन सामान्य नहीं रहता है, इसमें भी बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है, मेरा अनुभव ये कहता है कि अगर आप विज्ञान के विद्यार्थी हैं तब तो ठीक है, लेकिन अगर आप आर्ट्स सब्जेक्ट के विद्यार्थी हैं तो आपको बड़ी समस्या होती है विज्ञान के प्रश्नों को करने की। तो इसका सबसे अच्छा तरीका है कि आप आयोग द्वारा पूछे गए विज्ञान के प्रश्नों को व्याख्या सहित हल कर लीजिए, तो आपको ये सब प्रश्न बड़े आसानी से मिल जाते हैं, रिपीटेड ही प्रश्न मिल जाते हैं, तो उसमें कोई समस्या नहीं है, इसकी भी तैयारी आप अच्छे से कर सकते हैं। तो सामान्य विज्ञान में सामान्य विज्ञान के प्रश्न दैनिक अनुभव तथा प्रेक्षण से संबंधित विषयों सहित विज्ञान के सामान्य परिबोध एवं जानकारी पर आधारित होंगे, जिसकी ऐसे किसी भी सुशिक्षित व्यक्ति से अपेक्षा की जा सकती है। ठीक है, मतलब आपको सामान्य जानकारी होनी चाहिए, इनके कहने का यही मतलब है। वैज्ञानिक विषयों का विशेष अध्ययन नहीं किया गया है, मतलब यहाँ पे वैज्ञानिक विषयों का विशेष अध्ययन नहीं किया है। जिसने भी जो, जो ऐसे विद्यार्थी हैं जो विज्ञान से नहीं हैं, उनसे ऐसे सामान्य जानकारी की अपेक्षा की जा सकती है, इस टाइप की इनके कहने का मतलब है कि ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें भारत के विकास में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की भूमिका से संबंधित प्रश्न होंगे। ठीक है, फिर मतलब विज्ञान के जितने भी ये करंट वाल करंट इवेंट हैं, कौन सा मिसाइल प्रक्षेपित हुआ है, क्या-क्या लॉन्च हुआ है, तो ये जितने भी करंट हैं विज्ञान से संबंधित, उसको भी आप देख लीजिएगा, वो भी सामान्य विज्ञान में ही आ जाएंगे। फिर अगला है गणित।
प्रारंभिक गणित, हाई स्कूल स्तर, अंक गणित, बीज गणित, रेखा गणित। यहाँ पे जो कला वर्ग के जो भी विद्यार्थी होते हैं वो फंस जाते हैं, वो यहाँ के प्रश्नों को सॉल्व नहीं कर पाते हैं। तो आप गणित को छोड़िएगा मत, इसका भी प्रैक्टिस करते रहिएगा। बहुत सारे चैनल पे गणित पढ़ाया जाता है बहुत ही इजी तरीके से। तो अगर आप दो चार ट्रिक भी सीख लेते हैं, जैसे आप प्रतिशत के प्रश्नों को देख लीजिए, मैं आपको प्रश्न दिखाऊंगी कि कैसे प्रश्न पूछे गए हैं, उसके आधार पे कुछ कुछ टॉपिक बता दूंगी जहां से प्रश्न ज्यादा आ रहे हैं, तो आप उसका ही ज्यादातर अभ्यास कर लीजिएगा, आपको गणित के भी प्रश्न बड़े आराम से मिल जाएंगे। फिर देखिए, अभ्यर्थियों से यह अपेक्षित होगा कि उत्तर प्रदेश के विशेष परिप्रेक्ष्य में उपर्युक्त विषयों का उन्हें सामान्य परिचय हो। तो आपको उत्तर प्रदेश की भी सारी जानकारी होनी चाहिए। और कहने का ये मतलब है कि अगर इतिहास से प्रश्न पूछे जा रहे हैं तो उत्तर प्रदेश का इतिहास आपको पता होना चाहिए। अगर राजनीति विषय से प्रश्न पूछे जा रहे हैं तो आपको राजनीति का उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में ज्ञान होना चाहिए, अर्थशास्त्र का होना चाहिए, भूगोल का होना चाहिए, ठीक है। तो जितने भी इस तरह ये जितने भी टॉपिक दिए गए हैं वो आपको उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में भी तैयार करना होगा और उत्तर प्रदेश का करंट भी आपको तैयार करना होगा। ये थोड़ा सा लेंदी है, लेकिन अगर आप इस पे थोड़ा वर्क कर लेते हैं तो आप सब्जेक्ट भी कर ले जाएंगे और इसको भी अगर कर ले जाएंगे तो आपके सिलेक्शन की संभावना बहुत ज़्यादा बन जाएगी। आजकल बच्चे बहुत ज़्यादा पढ़ रहे हैं तो थोड़ा पढ़ने से कुछ भी नहीं होगा। अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो आपको लगे रहना पड़ेगा। तो अगर आप जीएस की तैयारी करना चाहते हैं, चाहे आप किसी भी विषय से हों, तो आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। जीएस की तैयारी मैं बहुत अच्छे से करा दूंगी। और संस्कृत विषय के विद्यार्थियों का तो जीएस प्लस संस्कृत पूरी तैयारी एकदम निःशुल्क कराई जाएगी। तो जो भी बच्चे शुल्क के अभाव में नहीं पढ़ पा रहे हैं वो हमारे चैनल पर जुड़ सकते हैं। आपकी कोई भी समस्या हो उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, हमारे चैनल के माध्यम से उसका रिप्लाई ज़रूर किया जाएगा और आपकी हर संभव सहायता की जाएगी। तो इस पाठ्यक्रम को आप देखिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर आपको पूरा पाठ्यक्रम चाहिए तो आप हमारे Telegram channel Eternal Edusense classes पर जुड़ सकते हैं, वहाँ पे मैं इसका पीडीएफ डाल दूंगी। और आप अगर हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कराइए और अपने ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को हमारे चैनल को हमारे चैनल के बारे में बताइए, ताकि हमारा चैनल उन विद्यार्थियों की सहायता कर सके जो कहीं ना कहीं शुल्क के अभाव में पढ़ नहीं पा रहे हैं। और हम शुरू से अंत तक तैयारी कराएंगे। अभी तक हमने जो भी टीजीटी पीजीटी के बहुत सारे वीडियोस डाले, प्रश्न पत्र डाले, उसकी व्याख्या बताई, इसमें से बहुत सारे प्रश्न मिले। LT जूनियर एडिट के हमने वीडियो डाले थे, उसमें से सत्तर से अस्सी प्रश्न संस्कृत के फंस गए। सामान्य अध्ययन में भी पंद्रह से बीस, पच्चीस प्रश्न वहाँ से भी आ गए थे। तो आप हमारे चैनल के माध्यम से अच्छी तैयारी कर सकते हैं। चूँकि इसका तैयारी मैं पूरा कराऊँगी तो आप हमारे चैनल के साथ आज ही जुड़िए। नोटिफिकेशन बहुत जल्दी आ जाएगी, एग्ज़ाम भी बहुत जल्दी हो जाएगा, लेकिन हम सभी सोचते रह जाएँगे और एक दिन एग्ज़ाम भी हो जाएगा और रिज़ल्ट भी निकल जाएगा और हम फिर अपने सिलेक्शन से बहुत दूर हो जाएँगे। तो इस बार जिन लोगों का भी सिलेक्शन नहीं हो पाया है, टीजीटी, पीजीटी या जूनियर एडेड में काफ़ी नंबर कम है और वो जान चुके हैं कि सिलेक्शन नहीं हो पाएँगे, वो आज ही हमारे चैनल के साथ जुड़ जाएँ। हम तैयारी आपको बहुत ही अच्छे से करा देंगे। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।